नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, manish sisodia को आज कोर्ट से एक बार फिर से बड़ा झटका लगा है। आज manish sisodia की दिल्ली के Rouse Avenue Court में पेशी हुई थी और एक बार फिर से उनकी न्यायिक हिरासत को बढ़ा दिया गया है। ये न्यायिक हिरासत अब 1 जून तक के लिए बढ़ाई गई है। पर इसी बीच जब दिल्ली पुलिस manish sisodia को Rouse Avenue Court लेकर आ रही थी तो उस दौरान का एक वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है, जिसको लेकर अब आम आदमी पार्टी दिल्ली पुलिस के साथ manish sisodia के साथ किए गए गलत व्यवहार पर अब सवाल खड़े कर रही है। वो वीडियो भी आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में manish sisodia को जब Rouse Avenue Court लेकर आया जा रहा था तो मीडिया समूह का भारी भीड़ था और पुलिस ने हल्का सा बल प्रयोग करके मीडिया वालों को हटाने की कोशिश की, पर इस पे Arvind Kejriwal जो है वो भड़क उठे हैं। उन्होंने एक ट्वीट भी किया है, वो ट्वीट भी आपको दिखा रहे हैं। Arvind Kejriwal ने ट्वीट करके लिखा कि क्या पुलिस को इस तरह मनीष जी के साथ दुर्व्यवहार करने का अधिकार है? क्या पुलिस को ऐसा करने के लिए ऊपर से कहा गया है? तो ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। ज्यादा जानकारी और ताजा अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Arvind Kejriwal तो दिल्ली पुलिस पे ही सवाल खड़े कर रहे हैं।
देखिए, वो एक कहानी आपने सुनी होगी, भेड़िया आया भेड़िया आया भेड़िया आया, और एक दिन वाकई भेड़िया आ जाता है। ये आम आदमी पार्टी का ये जो लीडर है Arvind Kejriwal, वो भगवान को शुक्र अदा करे कि अभी तक इसका नंबर नहीं आया है, नहीं तो Rouse Avenue Court में इसी तरीके से इसकी भी क्लास लगाई जाएगी। कोई बल प्रयोग नहीं हुआ। आप वीडियो अगर आप देखें, वो एक कैदी है, उसके ऊपर घोटाले का आरोप है। जज साहब कह रहे हैं कोर्ट के अंदर कि ये भ्रष्टाचारी है, ये मास्टरमाइंड है और ये फर्जी शराब नीति को बनाने और उसको इंप्लीमेंट करने का सबसे बड़ा, यह हर स्टेज पे इसने घोटाला में अपना रोल निभाया है। ऐसे व्यक्ति को आप क्या चाह रहे हो? भगत सिंह कह देने से भगत सिंह हो जाता है? चोर उचक्कों के साथ किस तरह से बर्ताव होना चाहिए? भाई आप ये बताइए, आपको बेल क्यों नहीं मिल रहा? सारी कहानी यहीं पे है, बेल मिलता नहीं है, ये चीखने चिल्लाने लगते हैं। मैं तो देख रहा था वो आम आदमी पार्टी की तरफ से मूर्खों की बारात बना करके बिठा रखा है इन लोगों ने।
सब लोग कह रहे हैं कि manish sisodia की गर्दन को मरोड़ दिया गया।
भाई वीडियो आप फिर से एक बार देखिए, ये गर्दन मरोड़ने का कोई दृश्य नजर आ रहा है? कहीं कोई कुछ है? ये नाखून कटा करके शहीद बनने की इनकी आदत हो गई है।
आपको मीडिया में भाषण देने के लिए कोर्ट में लाया जाता है। आप एक आरोपी हैं, आपके ऊपर बेल नहीं मिल रहा, आपको कोर्ट बार बार हर जगह से कह रही है कि तुम भ्रष्टाचारी हो, तुमने चोरी की है, तुम चोर हो। और ये चाह रहे कि भाई वहां पे खड़े हो जाएं कि जैसे कोई मुख्यमंत्री भाषण देता है, मीडिया वालों को मीडिया से बात करना अलाउड नहीं है,
लेकिन वो तो अध्यादेश पे बोल रहे थे।
तो अध्यादेश पर वो दलाल किस्म के लोगों को पहले ही खड़ा कर दिया जाता है कि भाई manish sisodia आएगा तो पूछ लेना। अब ये पूछा जा रहा है, आप देखिए वीडियो को ध्यान से, तो उसमें कोई एक पीछे एक दलाल बोल रहा है कि सवाल पूछना एक साथ एक ऊंची आवाज में पूछना। ऊंची आवाज में किस लिए? कि ताकि तमाम कैमरे में वो सवाल चला जाए। आप ये समझिए बात को, वहां पूरा थिएट्रिक्स हो रहा है और उसके बाद ये आता है दूर से कैमरे में देखता है, कोर्ट के अंदर ये रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, कोर्ट के अंदर वो एकदम बिल्कुल नाटक कर रहा है वहां पे कि मेरी पत्नी की तबीयत बहुत खराब है, प्लीज रहम कर दीजिए, हमको बेल दे दीजिए। और जहां कोर्ट से बाहर निकलता है, दूर से देखता है कि भाई कैमरा वहां पे है, ये मुस्कुराना चालू कर देता है। ये ऐसे ऐसे तो ये ड्रामेबाज, मैंने पूरी ट्रेनिंग मिली हुई है इनको। अब दिक्कत क्या है कि जैसे ये हुआ, आम आदमी पार्टी ने ट्वीट कर दिया। अब आम आदमी पार्टी कह रही है कि ये हिम्मत कैसे हुई, ये मोदी की हिम्मत। आप प्रधानमंत्री मोदी को ख-, भाई प्रधानमंत्री मोदी की वजह से जेल में नहीं है वो,
जी, आम आदमी पार्टी कह रही है कि पुलिस वालों को ऊपर से किसी ने आदेश दिया है।
भाई ये ठीक वैसा ही आदेश है, हाँ, जिस आदेश में तुमने अपने ही दोस्त के घर पुलिस वाले को भेज दिया था, वो तो तुम्हारी चली नहीं, कोर्ट से तुम्हें जो है मुंह काला होकर के आना पड़ा, वहां फटकार पड़ी आपको। भाई यही काम करने के लिए तुमने पुलिस भेजा था ना कुमार विश्वास को गिरफ्तार करने के लिए, तो किस आधार पे भेजा था तुमने? तुम करो तो कानून है, और तुम्हारे साथ कोर्ट में जो कुछ हो रहा है उसके लिए तुम किसी को और को ये कह दो। पर जो एक चीज बताओ कि भाई धक्का तो नहीं दिया, मीडिया वाले घेरे हुए, वीडियो फिर से देखिए आप, वो मीडिया वाले घेर रहे हैं और वो वहां पे भाषण देने के लिए थोड़ी, ये तो आरोपी है, ये तिहाड़ी है ये आदमी, इसको क्या वहां पे रोक दिया जाए? ये
लेकिन इसको पॉजिटिव सेंस में क्यों नहीं लिया जा रहा है? क्योंकि manish sisodia की सुरक्षा को लेकर भी तो दिल्ली पुलिस की एक बड़ी जिम्मेदारी है।
भाई सुरक्षा क्या सब इसको मालूम है? कोई सुरक्षा, भाई कौन इसकी सुरक्षा का क्या लेना देना है? ये सब ये भ्रष्टाचारियों की पार्टी, ये चोरों की जमात है, ये ये इस तरह की भाषा ये डिजर्व करते हैं। आप देखिए इनके ट्वीट को, देखिए इनकी भाषा को, इन लोगों ने राजनीति की सारी मर्यादा खत्म कर दी।
कल इसी तरह का तमाशा कर दिया, सत्येंद्र जैन की तस्वीर निकाल दी। भाई जैसे ऐसे ये लोग छाती पीटने लग गए कि सत्येंद्र जैन अभी हॉस्पिटल के अंदर वो बिल्कुल आईसीयू में भर्ती हो गया है। मैं भगवान से दुआ करता हूं, प्रार्थना, ये केजरीवाल तमाशा कर रहा था, मालूम चला पीठ में दर्द था, वो दिखाने के लिए आया हुआ था।
और दो घंटे में वापस तिहाड़ चले भी गए।
दो घंटे में पांच मिनट में डॉक्टर उन्होंने देखा, उनको ले गया जाया गया था वो डीडीयू दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल, वहां से उठा करके उन्होंने कहा कि भाई मुझे इससे सेटिस्फेक्शन नहीं है, मुझे एक और डॉक्टर से बातचीत करनी है। और ये क्यों? ये मीडिया में दिखाने के लिए, वो मीडिया में दिखाने के लिए कि देखिए हमारी तस, मैं इतना ज़्यादा जो है बीमार हो गया हूँ, पहले मैं ऐसा दिखता था, अब मैं ऐसा दिख रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में बेल की सुनवाई है छब्बीस तारीख को, और जहां इनके वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने यह प्ली किया कि सत्येंद्र जैन my my Lord वो कंकाल बन गया है, पैंतीस केजी वेट लूज हो चुका है, रहम कीजिए। वहां नहीं बोला जाता। जो केजरीवाल भाषण देता है बाहर कि भाई क्या आरोप है, कोई आरोप नहीं है, वो बिल्कुल कट्टर ईमानदार है। भाई कोर्ट में जाकर के बोलो कि हम बेगुनाह हैं, कोर्ट में जाकर के कहिए जज साहब से कि हमको जबरदस्ती मोदी ने बंद करवाया है, कोर्ट में जाकर के बोलो कि भाई मोदी ने हमें फंसाया है, हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है। कोर्ट में बोलते हो ये बात? नहीं। कोर्ट में क्या बोलते हो? मैं बीमार हो गया, मेरी तबीयत खराब हो गई, मैं कंकाल बन गया, मेरी बीवी की तबीयत खराब है। तो ये जो है <laughs> ये बहुत, ये राजनीति का नटवर लाल है।
जी, वैसे आज कोर्ट में क्या हुआ, कितना बड़ा झटका मनीष सिसोदिया के लिए?
देखिए इसको झटका झटका लगेगा। ये ईडी का केस हो, सीबीआई का केस हो, जस्टिस एम के नागपाल ये अपने कई बार कह चुके हैं कि भाई घोटाला, देखिए ये बिल्कुल ओपन एंड शट केस है। मनीष सिसोदिया और केजरीवाल ने मिलके दिल्ली के अंदर में कार्टेलाइजेशन किया। एक सवाल का जवाब देगा ये केजरीवाल? कोई पूछता नहीं है कि सारे ब्रांड की दारू अभी भी क्यों नहीं दिल्ली में अवेलेबल है, किसको मदद किया जा रहा है, जिससे पैसा लेकर के पहले से एडवांस में ले रखे हो उसके लिए सारे ब्रांड्स दिल्ली में क्यों नहीं मिलते, इसका कोई जवाब देगा? ये सर से पांव तक ये आदमी भ्रष्टाचार में लिप्त है और इसलिए ये इस तरह का तमाशा करता है कि मीडिया वाले फिर यह ना चलाएं कि बेल रिजेक्ट हो गया, बेल रिजेक्ट हो गया, इनको जो है तिहाड़ फिर से भेज दिया गया। आज वैसे एक, एक फायदा हुआ है, इसने कहा कोर्ट के अंदर कि भाई मुझे पढ़ना लिखना है, बहुत ये हो गया है, तो भाई तो टेबल कुर्सी चाहिए, तो जज साहब ने कहा भाई टेबल कुर्सी दे दो।
और वो किस लिए कि चलो भाई आदमी, लेकिन इसने जो ये प्ली किया कि मेरी पत्नी बीमार है इसलिए हमको बेल दे दो, वहां जाकर नहीं बोलते मैं कट्टर ईमानदार है। बेल प्ली में ये नहीं कहते कि हमको जबरदस्ती फंसाया गया कि ईडी के पास कोई सबूत नहीं है। वहां ये कहते मेरी बीवी की तबीयत खराब है, तो जज साहब ने कहा था कि भाई इसको रोज जो है एक बार जो है वीडियो कॉलिंग से इनकी बात करा दिया करो, तो हो गया मसला। ये देखिए शराब घोटाले में केजरीवाल भी जाएगा इसी तरीके से, वो दिन दूर नहीं है। शीश महल में भी ये इसी तरीके से जाएगा, क्योंकि इसके साथ सत्य नहीं है। सत्य ये है कि घोटाला हुआ और इन लोगों की कारस्तानी की वजह से हुआ है, इसलिए ये सारी चीजें हो रही है।
जी, धन्यवाद सर जानकारी के लिए। तो manish sisodia जेल से बाहर आने के लिए छटपटा रहे हैं। बार बार सुनवाई तो होती है लेकिन कोर्ट से बार बार झटके पे झटके ही लगते हैं। आज एक बार फिर से manish sisodia को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। manish sisodia की न्यायिक हिरासत को 1 जून तक के लिए बढ़ा दिया गया है। पर पेशी के दौरान का एक वीडियो सोशल मीडिया पे जमकर वायरल हो रहा है, जिसको लेकर आम आदमी पार्टी जमकर राजनीति कर रही है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.